ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक में अशोक अशोक का पेड़ कहते हैं माँ सीता अशोक के पेड़ के नीचे रहा करती थी जब रावण की वाटिका में। तो इसमें कितने गुण हैं जिस पेड़ के नीचे माँ सीता रहती थी, उसके गुणों का तो बखान करने की शक्ति किसी में नहीं। घरों में भी अशोक का पेड़ लगाते हैं, बड़ा शुभ होता है। इसकी कई प्रजातियाँ भी होती हैं। आयुर्वेद ने अशोक के पेड़ की से अशोक का रिष्ट बनाया, बहन बेटियों के लिए अमृत के तुल्य है। और होम्योपैथिक के अंदर इसको नाम दिया Jonosia ashoka। तो ये आयुर्वेद के अशोका रिष्ट से भी अच्छा काम करती है। ये क्यों करती है अच्छा काम और आयुर्वेदिक अशोका रिष्ट काम कम क्यों करता है, ये मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। देखिए, बाजार से आप अशोका रिष्ट लाएंगे, एक फार्मेसी जो अच्छी से अच्छी हो उसका लाएंगे, उससे फ़ायदा होगा, उसका टेस्ट भी अच्छा होगा, उसकी कीमत भी अच्छी होगी। जब वो बोतल ख़त्म हो जाएगी फिर आप लेने जाएंगे, अगर उसी फार्मेसी का नहीं मिला और फार्मेसी का मिला तो वो गुणहीन होता, कम काम करेगा, टेस्ट में भी फ़र्क आएगा। तो जितनी फार्मेसियां हैं उन सब का अशोका रिष्ट के अंदर थोड़ा-थोड़ा फ़र्क होता है। लेकिन होम्योपैथिक के अंदर मदर टिंचर बनने के बाद आप चाहे जर्मनी लें, आप चाहे इंडियन लें, आप चाहे कोई सी भी फार्मेसी का लें, कम से कम सैकड़ों फार्मेसियां हैं होम्योपैथिक की जो Jonosia ashoka का मदर टिंचर बनाती है। सब में एक ही गुण है और एक ही टेस्ट है, एक ही पैमाना है और एक ही नाप है। अब मैं इसके गुणों से अवगत कराऊंगा। बहन बेटियों के लिए ये अमृत के तुल्य है।
बाज़ार का अशोका रिष्ट न ला करके इसका मदर टिंचर अगर बहन बेटियाँ सेवन करती है तो जल्दी रिजल्ट अच्छे प्राप्त होते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि बाज़ार का जो अशोका रिष्ट है वो कमज़ोर है, कमज़ोर वो भी नहीं। भारत में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम होता है अशोक। Jonosia ashoka औषधि को इसी पेड़ की छाल से तैयार किया जाता है। ये औषधि स्त्रियों के बहुत से रोगों में लाभकारी होती है। विभिन्न रोगों के लक्षणों के आधार पर Jonosia ashoka का प्रयोग आप कर सकते हैं। आमाशय के जो लक्षण होते हैं, बार बार प्यास सी लगी रहती है, रोगी का मन ऐसा करता है जैसे कि उसे हर समय खट्टी मीठी चीज़ें खाने को मिलती रहे। बहुत ज़्यादा जी का मिचलाना, पेट में कब्ज का बनना, खूनी बवासीर आदि लक्षणों में रोगी को Jonosia ashoka देने से लाभ मिलता है। स्त्री से संबंधित लक्षण, स्त्री का मासिक धर्म समय से काफ़ी दिनों के बाद आना और स्राव का ज़्यादा मात्रा में आना, मासिक धर्म का कष्ट के साथ आना, मासिक स्राव आने से पहले डिंब ग्रंथियों में दर्द, मासिक स्राव को अधिक मात्रा में होना, योनि में उत्तेजना बढ़ना, योनि से पानी का आना जैसे स्त्री रोगों से संबंधित लक्षणों में Jonosia ashoka औषधि का प्रयोग लाभदायक है। इसके पेशेंट के सिर के लक्षण में सिर के पीछे के एक हिस्से में दर्द होना, सिर में खून जमने के कारण दर्द हो जाना, आँखों के अंदर के गोलों में दर्द होना, रोशनी में आते ही आँखों का बंद हो जाना, नाक में जुकाम होने के कारण बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी जैसा स्राव आना, सूंघने की शक्ति का समाप्त हो जाना आदि लक्षणों में रोगी को Jonosia ashoka सेवन कराने से लाभ मिलता है। नींद के लक्षणों में रोगी को रात को सोते समय नींद का ना आना, नींद में कहीं दूर की यात्रा करने के सपने आना जैसे लक्षणों के आधार पर रोगी को Jonosia ashoka देने से लाभ मिलता है। पीठ के लक्षणों में रोगी की रीढ़ की हड्डी में दर्द जो पेट और जांघों तक पहुंच जाता है, इस तरह के लक्षणों में अगर रोगी को Jonosia ashoka औषधि दी जाए तो लाभ होता है। इसकी तुलना Jonosia ashoka की तुलना बाइबर्नम से, ओपुलस से, बाइबर्नम प्रेनिफोलियम से की जा सकती है। मात्रा इसकी है, रोगी को रोग के अनुसार Jonosia ashoka का मदर टिंचर आराम से जिन बहन बेटियों को रक्त स्राव ज़्यादा हो रहा है उस वक्त इसके 25-25 बूंद आधे कप पानी में, गुनगुने पानी में दिन में चार या पाँच बार देना चाहिए। और कोई प्रॉब्लम के लिए लेते हैं तो आधे कप पानी के अंदर पंद्रह पंद्रह बूंद आराम से दे सकते हैं। लेकिन अगर मासिक का स्राव रक्त का अगर ज़्यादा ज़ाया हो जाता है तो बहुत ही स्थिति कमजोरी आती है, इसलिए उसमें इसकी मदर टिंचर की डोज बढ़ा के देना चाहिए। तो ये कहीं भी नहीं लिखा रहता होम्योपैथिक के अंदर कि किस चीज़ की कितनी बूंद देनी चाहिए, क्योंकि ये सब परिस्थितियों के ऊपर निर्भर करता है। जो कुशल चिकित्सक होता है तो वो रोगिणी की परिस्थिति देख करके और डोज निर्धारित करता है, तीस बूंद भी दे सकता है। और अगर कोई ऐसी वैसी बीमारी के लिए ले रहे हैं तो दस बूंद ही बहुत होते हैं, पाँच बूंद ही बहुत होते हैं। तो ये एक बहुत ही गहन अध्ययन का एक सब्जेक्ट है होम्योपैथिक, जिसे तिलिस्म कह सकते हैं या अलादीन का चिराग कह सकते हैं। बड़ी ज़बरदस्त एक जटिलता महात्मा हैनीमैन छोड़ के गए हैं कि ये निर्णय चिकित्सक ले। और मदर टिंचर के अलावा अगर मदर टिंचर उपलब्ध ना हो तो इसका थ्री एक्स या छः पोटेंसी उसको दिन में छः बार रिपीट करें। अब एक चीज़ मैं बता देता हूँ आपको, कोई देखो कहीं कोई संदेह की बात नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि मेरा जो वीडियो है ये आयुर्वेद वाले भी सुनते हैं और होम्योपैथिक वाले तो सुनेंगे ही सुनेंगे।
तो कल कोई आयुर्वेद वाला वैद्य या आयुर्वेदाचार्य ये कह सकता है मुझको कि आपने हमारे अशोकारिष्ट की इतनी तारीफ़ नहीं की जितनी इसकी तारीफ़ की है। तो मैं आपको इसका जवाब यहीं पे इसी वक्त देता हूँ। जो अशोकारिष्ट वैद्य लोग बहन बेटियों के लिए लिखते हैं और जो फार्मेसियाँ बनाती है, तो उस शीशी के ऊपर आप पढ़िए, दो तीन बीमारियों के नाम लिख देते हैं, विशेष करके रक्त स्राव होने पर, माहवारी में खून अधिक आने पर, एक आध और बीमारी के बारे में। इसके अलावा कोई वैद्य अशोकारिष्ट सजेस्ट नहीं करता। अशोकारिष्ट का नाम लेते ही यूँ आभास हो जाता है कि कोई न कोई बहन बेटियों को प्रॉब्लम है प्रदर संबंधी या लिकोरिया संबंधी जो भी है। अब मैं इसको ज़्यादा महत्व क्यों देता हूँ होम्योपैथिक को, अशोकारिष्ट, अशोका Jonosia ashoka को इसलिए देता हूँ कि ये जो लक्षण हैं ये आयुर्वेद के अंदर बना हुआ अशोकारिष्ट के अंदर नहीं है। जैसे सिर के पिछले हिस्से में दर्द होना, अगर आप कोई वैद्य को जाके कहोगे कि मेरे सिर के पिछले हिस्से में दर्द है, माहवारी भी बहुत आती है, कदाचित ही आपको वो अशोकारिष्ट लिखेगा और ही कोई दवा लिखेगा। इसके अलावा जुकाम, ये जुकाम को ठीक करता है। बहुत ज़्यादा पानी जैसा स्राव आता है, सूंघने की शक्ति खत्म हो जाती है, तो ये Jonosia ashoka ठीक करता है, जबकि अशोकारिष्ट नहीं करता। इसके अलावा अनिद्रा की ये बहुत अच्छी दवा है। आयुर्वेदिक अशोकारिष्ट लेने से नींद नहीं आएगी, होम्योपैथिक Jonosia ashoka लेने से नींद आ जाएगी। और जो रीढ़ की हड्डी में जो दर्द होता है, जो पेट और जांघों तक पहुंचता है, तो आप कोई वैद्यराज के पास जाइए और कहिए कि रोगी की रीढ़ की हड्डी में दर्द है जो पेट और जांघों तक पहुंचता है, क्या दवाई देंगे वैद्यराज जी, दवाई लिखिए। तो अशोकारिष्ट नहीं लिखेंगे।
और ये Jonosia ashoka इस तरह की तकलीफ को ठीक कर देता है। इसके अलावा हड्डी के दर्द में और में सब में तो देखो, होम्योपैथी के अंदर जब कोई दवा की प्रूविंग होती है तो उसके अंदर अलग लक्षण आते हैं और आयुर्वेद जो चलता है वो अशोक के जो गुण हैं पेड़ के, उससे बना हुआ अशोका रिष्ट के जो गुण होते हैं, खास खास पाँच दस जो भी हैं, वो उनके ऊपर चलते हैं। तो वो भी गलत नहीं है, वो भी गलत नहीं है, लेकिन फार्मेसी का फ़र्क पड़ जाता है, शुद्धता का फ़र्क पड़ जाता है, प्लास्टिक की बोतलों में आता है। और होम्योपैथिक के अंदर जो अशोका जोनोसिया है, ये मदर टिंचर के अंदर इतना फास्ट काम करता है जिसकी कोई मिसाल नहीं। आयुर्वेद के अंदर खाना खाने के बाद दोनों टाइम बताते हैं, दो दो तीन तीन ढक्कन और उतना ही पानी लेने के लिए सिफारिश करते हैं। इसके अंदर आधे कप पानी में बीस बूंद तीस बूंद रोग की गति के अनुसार अगर कुशल चिकित्सक कोई है तो इस Jonosia ashoka से ब्लीडिंग को एक दिन के अंदर रोक सकता है। इसकी तीस तीस बूंद लगातार देके ब्लीडिंग को रोक देता है, जबकि आयुर्वेद का अशोका रिष्ट नहीं रोक पाएगा, उसको वक्त लगेगा। मैं आयुर्वेदाचार्य भी हूँ और होम्योपैथिक भी हूँ, तो देखो मेरे लिए सब समान हैं, हैं। लेकिन अब वो कहते हैं कि जिसमें जो खासियत है वो बताना अति आवश्यक होता है। जब हम आयुर्वेद पे अशोका रिष्ट में बताएंगे तो उसकी अलग भाषा होगी हमारी, अभी हमारी अलग भाषा है। हम नहीं चाहते कि हम खाली पुरुषों के रोग के ऊपर ही बयान दें। हम नहीं चाहते कि हम सिर्फ सेक्स के वीडियो डालें। हम नहीं चाहते कि केवल हम ये भी चाहते हैं कि बहन बेटियाँ हमारी सुरक्षित रहे। अशोका से, अशोका के नीचे बैठने से ही लाभ होता है। घर के अंदर अशोक का पेड़ लगाने से कई तरह के रोग, कई तरह के जीवाणु, कीटाणु ये आपके घर में प्रवेश नहीं करेंगे। घर में सुख शांति रहेगी, क्योंकि माँ सीता अशोक के पेड़ के नीचे बैठा करती थी। और तो मैं क्या बताऊँ आपको, फिर देखो अपने अपने ख्याल होते हैं, अपने अपने विचार होते हैं। हर दवाई अपनी जगह श्रेष्ठ है, यूनानी अपनी जगह श्रेष्ठ है, आयुर्वेदिक अपनी जगह श्रेष्ठ है, होमियोपैथिक अपनी जगह श्रेष्ठ है, जल चिकित्सा अपनी जगह श्रेष्ठ है, मिट्टी चिकित्सा अपनी जगह श्रेष्ठ है, दुनिया की चुंबक चिकित्सा वो भी अपनी जगह श्रेष्ठ है। हर एक चीज़ का पैमाना और उसका नज़रिया अलग-अलग होता है, बस। और बाकी सब वो कहते हैं कि रास्ते तो कई हैं लेकिन मंजिल एक ही होती है। रास्ते तो कई हैं लेकिन मंजिल एक ही होती है। आदमी खाली हाथ पैदा हुआ है, आदमी खाली हाथ ही जाएगा। कोई ईसा मसीह को मानते हैं, कोई अल्लाह को मानते हैं, कोई राम को मानते हैं, कोई रहीम को मानते हैं। अरे कितनों को ही मान लो, मतलब तो सबका एक ही निकलता है। मतलब यही निकलता है कि हर एक धर्म ग्रंथ आपको यही शिक्षा देंगे कि आप कोई गलत काम नहीं करें। आज संसार के अंदर दुख किस बात का है? दुख इसी बात का है, मैं कई वीडियो में कह चुका, मैं नानक देव का परम भक्त हूँ। नानक देव, अरे उनके एक छोटे से एक दोहे के अंदर पूरी संसार की समस्या का हल निकलता है, जहाँ बड़े-बड़े दिग्गज लग रहे हैं और वो हल को ढूंढ रहे हैं, हल नहीं मिलता। इस दुनिया के अंदर कई जगह कई कुछ कर रहे हैं, कहीं कुछ कर रहे हैं, कहीं कुछ कर रहे हैं। नानक देव साहब ने क्या फरमाया है, गुरु साहब ने, नानक देव जी कहते हैं, एक ने कही दूजे ने मानी, नानक कहे वही परम ज्ञानी। अरे जब एक आदमी कह देता है और दूसरा आदमी उसकी बात को मान लेता है तो झगड़ा खत्म। लेकिन ऐसा होता नहीं है। आदमी अपने अहम के अंदर चार शर्तें अपने रखेगा, चार शर्तें दूसरा रखेगा, तो इनका कोई आदि है न अंत है। रखते जाओ रखते जाओ, भाई हो, भतीजे हों, रिश्तेदार हो, कोई भी क्यों न हो, मन मुटाव तो सभी में होते हैं। लेकिन अगर एक आदमी, एक भजन में कबीरदास जी ने कहा है, मजा जिसे को सबूरी में अमीरी क्या बेचारी है। जो सब्र कर लेता है, जो सबूरी धारण कर लेता है, जो है उसी में खुश रहता है, तो उसके सामने आप सोने के पहाड़ खड़े कर दो, कुछ नहीं मायना रखते उसके सामने। उस आदमी की खुशियों को आप तोल नहीं सकते, चाहे कितने अरब खरब रुपए आप उसके सामने रख दो, क्योंकि उसका मन शांत है, उसने सबूरी कर ली। कोई गलत काम कर रहा है और कर रहा है, ध्यान में मग्न रहे, कोई बात मानने वाला हो तो उसको बात समझाई जाती है। जब तुम्हें मालूम है कि ये बात को अगर कहेंगे तो ये दस कंडीशन डालेगा, तो चुप रहने में ही फायदा है। मेरी बात का बहुत गूढ़ अर्थ निकलते हैं, आप निकाल सकते हैं तो निकालिए। आज मैंने बहन बेटियों के लिए होम्योपैथी की Jonosia ashoka इसका जिक्र किया है। ये दवा कोई कमज़ोर नहीं, सब तरह से सक्षम है बहन बेटियों के, विशेष करके बहन बेटियों के माहवारी संबंधी ही प्रॉब्लम अधिक हुआ करती है। थैंक्स.